तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का exams with MS YouTube channel पर। और आज की इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास टेंथ Biology के बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बार बार आते हैं, प्लस आपको तैयार करना ही करना है। हम आपको जल्दी से इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता देते हैं। और ये क्वेश्चंस क्या होता है कि बार बार आते हैं, प्लस आपका सिलेबस ही इतना है यार, कम से कम इतना तो तैयार कर लो तो आपका पूरा Biology वाला सेक्शन क्लास टेंथ साइंस में कवर हो जाएगा। ठीक है, तो इसी तरह से हम आपको प्रश्न शेयर करेंगे, हिंट भी कर देंगे कि कहाँ मिलेंगे ये क्वेश्चंस, इन क्वेश्चंस के आंसर प्लस आपने पढ़ भी रखा होगा। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं। सबसे पहले ये क्वेश्चन देखो, अंतःस्रावी ग्रंथियाँ। अंतःस्रावी ग्रंथियों पर बहुत क्वेश्चन बनते हैं। अंतःस्रावी ग्रंथियाँ या नलिका विहीन ग्रंथियों की परिभाषा दीजिए। किन्हीं दो अंतःस्रावी ग्रंथियों के नाम तथा उनसे स्रावित हार्मोन्स के नाम लिखिए। तो कुछ भी लिख दो यार, चार अंतःस्रावी ग्रंथियों वाला वीडियो कल ही डाला है। पिट्यूटरी, थायराइड, पैराथायराइड, अधिवृक्क ग्रंथियां, इसके बाद थाइमस ग्रंथि एक अंतःस्रावी ग्रंथि है, पीनियल ग्रंथि एक अंतःस्रावी ग्रंथि है, अग्न्याशय भी एक मिक्स्ड ग्लैंड होती है जो अंतःस्रावी और बहिःस्रावी दोनों की तरह काम करती है। तो ये अंतःस्रावी ग्रंथियां होती क्या हैं? अंतःस्रावी ग्रंथियां होती हैं जो कि शरीर में कुछ स्पेशल टाइप के केमिकल्स बनाती हैं जिनको हार्मोन्स कहते हैं। ये हार्मोन्स सीधे ब्लड में ये छोड़ देती हैं और ये हार्मोन्स हमारी विभिन्न जैविक क्रियाओं का नियंत्रण करते हैं। ठीक है, तो उनको हार्मोन्स कहते हैं। तो अंतःस्रावी ग्रंथियां क्या हैं कि ये नलिका विहीन ग्रंथियां हैं जो विशेष प्रकार के रसायनों को हमारे रुधिर में मुक्त करती हैं जिनको हार्मोन्स कहते हैं। ये हार्मोन्स हमारे शरीर की क्रियाओं को नियंत्रित करते हैं। इस तरह से लिख देना। थायराइड हो गई, पैराथायराइड हो गई, पिट्यूटरी ग्लैंड हो गई, अधिवृक्क हो गई, थाइमस ग्रंथि हो गई, पीनियल ग्रंथि हो गई और अग्न्याशय भी एक अंतःस्रावी ग्रंथि की तरह काम करती है। ठीक है, अब देखते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या है। सेम उसी पैटर्न पर क्वेश्चन आएंगे कि नलिका विहीन ग्रंथियों से आप क्या समझते हैं, थायराइड ग्रंथि के कार्य बताइए। तो अलग-अलग ग्रंथि से जो हार्मोन स्रावित होते हैं इनका अलग-अलग फंक्शन होता है। कल बताए हैं चार के फंक्शंस, उनको पढ़ लो। किसी भी क्वेश्चन बैंक में ये हमारे प्रश्न मिल जाएंगे। देखो तेरह, सत्रह, अट्ठारह में ये रिपीट हुआ है। चलो अब देखते हैं भैया, अंतःस्रावी ग्रंथियां किन्हें कहते हैं। सेम क्वेश्चन, हमारे शरीर में पाई जाने वाली मुख्य अंतःस्रावी ग्रंथियों के नाम लिखिए। केवल नाम लिखना है, लिख दो पीयूष ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, पैराथायराइड ग्रंथि, अधिवृक्क ग्रंथि, थाइमस ग्रंथि, आग्नेयाशय, पीनियल ग्रंथि, ये सभी अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नलिका विहीन ग्रंथियां क्या होती हैं, थायराइड ग्रंथि की संरचना और उसके कार्यों का वर्णन कीजिए। तो थोड़ा थोड़ा पढ़ो, सभी कुछ दिया है क्वेश्चन बैंक में, कोई भी क्वेश्चन बैंक उठाओगे, ये विद्या का है, विद्या से लिए गए हैं ये क्वेश्चन, और विद्या बेस्ट होती है, मतलब सब कुछ मिल जाता है। अच्छे से विद्या कवर कर लो, विद्या में पूरा सिलेबस दिया होता है, काम अच्छे से हो जाएगा, विद्या आप पढ़ सकते हो। चलो देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन।
ये हमारा डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन होता है, बहुत पूछा जाता है भैया, एक तंत्रिका कोशिका या न्यूरॉन की संरचना बनाइए तथा इसके कार्यों का वर्णन की, वर्णन कीजिए। एनसीईआरटी में भी पूछा गया, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, सत्रह में पूछा गया, तंत्रिका कोशिका न्यूरॉन का डायग्राम पूछ लिया गया उन्नीस में। इसके अलावा एक तंत्रिका कोशिका का नामांकित चित्र बनाइए एवं संक्षिप्त विवरण दीजिए, दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया। तंत्रिका कोशिका का चित्र आपको पता है, अ, वो जो डायग्राम है उसके ऊपर भी एक वीडियो आएगा। तंत्रिका कोशिका का डायग्राम बना, उसमें क्या होता है, एक्सॉन होता है, डेंड्राइट्स होते हैं, डेंड्राइट्स होते हैं लास्ट में। इसके अलावा हमारे रेनवियर के नोड होते हैं, श्वान कोशिकाएं होती हैं, श्वान सेल्स होती हैं, माइलिन शीथ होता है। ये सभी पार्ट हम जानते हैं, हम शेयर करेंगे आपसे तंत्रिका कोशिका पर एक वीडियो छोटा सा, ठीक है। तो ये आप तैयार कर लो, डायग्राम तैयार कर लो, तो उसके बारे में आप कुछ ना कुछ लिख दोगे आराम से, ठीक। तो केवल आप डायग्राम अच्छे से दो तीन बार प्रैक्टिस करो, काम हो जाएगा। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। फिर से देखो भैया वही पूछ लिया गया है, मनुष्य में पाई जाने वाली किन्हीं चार नलिका विहीन ग्रंथियों के नाम तथा उनके कार्य लिखिए। कल पूरा वीडियो दिया है मैंने आपको, उसमें बताया था पीयूष ग्रंथि, उनके हार्मोन्स और कार्य, इसके बाद थायराइड थी, अधिवृक्क थी और शायद पैराथायराइड थी, ठीक। ये चार ग्रंथियां थी और उनके कार्य। थायराइड के कार्य बहुत पूछे जाते हैं। तो थायराइड हार्मोन क्या होता है, थायरॉक्सिन, टेट्राआयोडोथायरॉक्सिन और ट्राईआयोडोथायरॉक्सिन दो हार्मोन्स स्रावित करता है। उपापचय उपापचयी दर जो बीएमआर होती है, बेसिक मेटाबॉलिक रेट, उस पर काफ़ी अच्छा नियंत्रण रखते हैं थायराइड हार्मोन्स, उनका फंक्शन है। इसके अलावा हृदय स्पंदन की दर और भी कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण फंक्शन है जो मैंने कि कल के वीडियो में बताया, तो जाकर उसको देख सकते हो आप, ठीक है। तो थायराइड ग्रंथि के कार्य most very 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 most important आप कह सकते हो। पीयूष ग्रंथि पिट्यूटरी भी अच्छी है, वो भी बार बार पूछा जाता है। तो पीयूष और थायराइड ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट में आते हैं। चलो देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन। ये देखो, ये देखिए, ये कल जो क्वेश्चन बताया था पीयूष ग्रंथि उनके जो फंक्शंस हैं इस तरह से बताए थे। इसके बाद हमारा पैराथायराइड, थायराइड और पैराथायराइड ग्रंथि, अधिवृक्क ग्रंथि। पैराथायराइड बीएमआर, ऑक्सीजन की खपत, हृदय स्पंदन की दर जो हार्ट बीट होती है उसका नियंत्रण करती है, ग्लूकोज का अवशोषण और ग्लूकोनियोजेनेसिस को प्रेरित करती है। तो ये इंपॉर्टेंस है। पैराथायराइड क्या होता है, कैल्शियम और फास्फेट आयनों का समन्वयन और सांद्रता का नियमन करती है। अस्थि निर्माण यानी कि हड्डियों के निर्माण और पेशी के कॉन्ट्रैक्शन, मसल कॉन्ट्रैक्शन में भी पैराथायराइड के जो हार्मोन्स होते हैं वो काम करते हैं। अधिवृक्क भोजन के अवयवों के उपापचय, जल तथा लवणों का शरीर में वितरण नियमन, जल सो जल तथा सोडियम का पुनरावशोषण जो होता है किडनी में उसको। इसके अलावा इसके जो लिंग हार्मोन्स होते हैं वो पेशियों तथा जननांगों के उचित विकास को प्रेरित करते हैं। कुछ अन्य रुधिर दाब यानी कि ब्लड प्रेशर को भी बढ़ाते हैं। संकट के समय एपिनेफ्रीन और नॉन नॉर एपिनेफ्रीन स्रावित होते हैं, जिसे जिन्हें कैटेकोलमीन्स कहते हैं। इन्हें युद्ध हार्मोन, फ्लाइट हार्मोन या इमरजेंसी आपातकालीन हार्मोन्स कहते हैं, क्योंकि ये आपको सतर्क करते हैं। मान लीजिए कोई चीज़ आपके सामने आ जाए, कोई सांप आ जाए आपके सामने, तो एकदम ये रिफ्लेक्स एक्शन होगा आपके शरीर में, तो आप उससे तुरंत पीछे हट जाओगे, सतर्क हो जाओगे। तो ये वही अधिवृक्क के हार्मोन्स एपिनेफ्रिन और नॉन नॉर एपिनेफ्रिन, जिनको हम एड्रेनालिन और नॉर एड्रेनालिन भी कहते हैं, ये काम करते हैं। युद्ध हार्मोन, फ्लाइट हार्मोन ये कहलाते हैं। ठीक है, तो ये आप देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, इसको पढ़ लेना। चलो नेक्स्ट देखते हैं अपना, स्क्रीनशॉट ले लो इसका। उत्सर्जन, उत्सर्जन में क्या है आपको देखना है, ठीक है। उत्सर्जन होता क्या है, सबसे पहले तो आप परिभाषा याद करो एक्सक्रीशन की। उत्सर्जन से आप क्या समझते हैं? मनुष्य के उत्सर्जी अंगों के नाम लिखिए। मनुष्य के वृक्क की संरचना तथा वृक्क की कार्यविधि को समझाइए। लंबा क्वेश्चन सेवन मार्क्स सात नंबर में पूछा जा सकता है, ये तैयार करना है आपको। वृक्क की संरचना से रिलेटेड एक वीडियो डाला है, किडनी का जो नामांकित चित्र होता है, वृक्क का नामांकित चित्र, वो मैंने डाला, उसमें देख लो। ठीक है, मेडुला कॉर्टेक्स दो पार्ट होते हैं, उसमें आपके रीनल पिरामिड्स होते हैं, रीनल आर्टरी यानी कि रीनल धमनी और रीनल शिरा होती है, उसके बाद यूरेटर होता है नीचे, ठीक है, पेल्विस होती है, ये सभी स्ट्रक्चर होते हैं। किडनी इस तरह से बनती है, देखो हम बताते हैं इस तरह से, ये जो डायग्राम आपका बनता है इस तरह से, ठीक है, ये मैंने बताया वीडियो में, आप फिर से कहो मैं फिर से बना दूंगा। तो ये चित्र भी आता है, मनुष्य के उत्सर्जन का नामांकित, उत्सर्जन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए। मनुष्य की वृक्क नलिका की संरचना का चित्र, बाउमेन संपुट वाली जो रचना होती है नेफ्रॉन, उसका भी चित्र पूछ लेते हैं, ठीक है, नेफ्रॉन का भी चित्र आप एक दो बार प्रैक्टिस कर सकते हो। मानव वृक्क की खड़ी काट, वही जो मैंने अभी आपको बताया था। मनुष्य में वृक्क के दो कार्य बताइए, तो भैया उत्सर्जन ही तो है कार्य, विशेष उत्सर्जी पदार्थों का निरा निराकरण या निष्कर्षण, निष्कर्षण नहीं कहेंगे, उत्सर्जी पदार्थों का निपटान करने का कार्य करती है हमारी किडनी, छानने का कार्य करती है। रक्त से जो उत्सर्जी पदार्थ हमारे शरीर में बनते हैं उनको अलग करने का कार्य वृक्क का होता है, जैसे यूरिया, यूरिक एसिड, ठीक है, इसी तरह के विभिन्न उत्सर्जी पदार्थ हमारे शरीर में बनते हैं, तो उनको अलग करने का कार्य हमारी किडनीज करती हैं। इसके बाद है मनुष्य में वृक्कों के नामांकित चित्रों सहित संरचना, कार्य तथा मूत्र निर्माण की क्रियाविधि को समझाइए। मूत्र निर्माण पूछ लिया गया था 2018 में, लेकिन मैं नहीं समझता, थोड़ा कम इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये ट्वेल्थ का टॉपिक है। फिर मानव में उत्सर्जन तंत्र के कौन कौन से अंग होते हैं, नामांकित चित्र बनाकर इनको प्रदर्शित कीजिए। तो दो किडनी होती हैं, मूत्र वाहिनियाँ होती हैं, मूत्राशय होता है। तो ये सभी पूछ रहे हैं कि हमारे पूरे उत्सर्जन तंत्र में कौन कौन से पार्ट होते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप मतलब देख लो, विद्या में आपको मिल जाएंगी और भी दूसरे क्वेश्चन बैंक में ये चीज़ें आपको मिल जाएंगी। दो तीन बार जब आप प्रैक्टिस, देखो एक टाइम में एक टॉपिक पकड़ो, जब एक टाइम में आप, आप एक टॉपिक को अच्छे से पढ़ोगे तो आपका कॉन्फिडेंस आई हुआ। अगर आप ये देखते रहोगे कि ये भी पढ़ना है, ये भी पढ़ना है, इधर भी पढ़ना है, उधर भी पढ़ना है, तो फिर आप कुछ नहीं पढ़ पाओगे। दिक्कत यहीं पे होती है थोड़ी सी।
एक टॉपिक पकड़ो, उसको क्लियर करो, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, फिर आप नेक्स्ट टॉपिक भी अच्छे से कवर कर पाओगे, ठीक। तो ये कर लो। तो ये क्वेश्चन थे, कल और शेयर करेंगे, फिर केमिस्ट्री और फिजिक्स, इसके बाद ट्वेल्थ के भी आने वाले हैं, मॉडल पेपर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बताएंगे, हिंट भी दे देंगे, जैसे ही टाइम मिलेगा आपके लिए वीडियोस लाते रहेंगे, ठीक है। तो thanks for watching and listening me and good luck for your future. अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करो। Thank you and bye bye. ये आपके हो गया, ठीक है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, नोट कर लो इसको, ठीक है। चलो बढ़िया, यहाँ पर आपको ये सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे, ठीक है, हो गया।